Hello students, welcome to my channel maths booster. चलिए इस वीडियो में देखते हैं chapter 8 triangle and properties का brain teasers का क्वेश्चन नंबर 12 टू 14। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 क्या है। In the given figure find the measure of angle C A B. C A B देखिए कौन सा है, सी ए बी, यानी ये वाला एंगल हमको पता करना है। A B C, A B C ये वाला आपको एंगल पता करना है, ठीक है। और A C B, A C B ये वाला आपको एंगल पता करना है, यानी ये, ये और ये तीनों एंगल हमको पता करना है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, इस जगह से स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये दोनों आपस में क्या बना रहे हैं यहाँ पे, Linear पेयर बना रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं angle A C D, A C D plus angle A C B, A C B equals to 180 degree, ठीक है। ब्रैकेट में हम यहाँ पे लिख देंगे Linear पेयर, ठीक है स्टूडेंट्स। अब चलिए हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। ए सी डी कितना है, 105 डिग्री प्लस, ये तो हमको पता ही करना है, angle A C B equals to 180 degree, ठीक है। Angle A C B equals to 180 degree minus 105 degree हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो angle A C B equals to कितना आ जाएगा, 75 डिग्री हमारा यहाँ पे आएगा। तो ये कितना आएगा, 75 डिग्री आएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए हम ये वाला एंगल पता कर लेते हैं। यहाँ पे एंगल कौन सा पता कर लेते हैं, देखिए ए हमको पता करना C A B, C A B, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे ये वाला एंगल है, ये कितना है 45 डिग्री, तो ये भी कितना हो जाएगा 45 डिग्री यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है, ठीक है। आपको याद होगा अगर दो लाइन आपस में क्रॉस हो रहा है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होता है, वर्टिकली अपोजिट एंगल होता है, और ये वाला और ये वाला वर्टिकली अपोजिट एंगल होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, नाउ सेकंड में हम यहाँ पे चलते हैं, इसको लिख देते हैं एंगल हमको पता करना है ये वाला C A B, C A B, C A B angle equals to angle F A E, ठीक है, एंगल एफ ए ई, ठीक है। ये क्या बना रहे हैं दोनों, वर्टिकली ऑपोजिट ये एंगल से, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से ये। अब therefore Angle C A B equals to 45 degree. तो हमारा एंगल सी ए बी निकल गया 45 डिग्री, ठीक है। अब कौन सा बचा है, ये वाला हमारा एंगल यहाँ पे बचा है, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, देखिए यहाँ पे ये क्या है, एक्सटीरियर एंगल, ठीक है, और ये क्या है, दोनों इंटीरियर ऑपोजिट एंगल है, ठीक है। इन दोनों का सम जो होता है इसके बराबर होता है, तो हम ये और ये हमको गिवन है तो ये हम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए निकाल देते हैं। Now angle A C D, A C D equals to angle C A B, C A B plus angle A B C, A B C, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है। ये आप जरूर लिख देंगे कि आपने कैसे ये दोनों को बराबर कह दिया है, ठीक है। चलिए ए सी डी कितना दिया है, 105 डिग्री दिया है, equals to angle C A B कितना दिया है, 45 डिग्री प्लस ये तो हमको निकालना ही है एंगल ए बी सी, तो क्या हो जाएगा 105 डिग्री माइनस 45, इसको इधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, equals to angle A B C, तो यहाँ कितना हो जाएगा 60 degree equals to angle A B C. तो तीनों एंगल मेरा यहाँ पे निकल गया, ये कितना निकला, 60 डिग्री निकल गया, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं कि तीनों एंगल हमारा यहाँ पे कितना निकला। तो पहला हमारा क्या था, angle C A B, angle C A B ये कितना निकला है, 45 डिग्री। नेक्स्ट हमारा क्या है, angle A B C, A B C ये कितना निकला, 60 degree. Angle A C B, A C B ये हमारा कितना निकला, 75 डिग्री निकला। तो तीनों एंगल हमने यहाँ पे निकाल दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 क्या है। Find x and y in the following figure. आपको एक्स और वाई कितना ही आपको बताना है मेजर इसका, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स क्या करना है हमको, यहाँ पे सबसे पहले इस एंगल का मेजर हमको फाइंड करना होगा। ये दो दिया हुआ है तो हम यहाँ तीसरे का निकाल सकते हैं, फिर तीसरे से हम इस एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। और जब हमको ये और ये दोनों पता चल गया तो देखिए यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल को हमको निकालने के लिए बोला है, ठीक है। इस Triangle को ध्यान दीजिए, ये Triangle को आप ध्यान दीजिए, तो ये आपको यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल दिखेगा, ठीक है। तो ये और ये दोनों हमको पता चल जाएगा तो हम इसका एक्सटीरियर एंगल भी निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम इस एंगल को निकालते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे in triangle A B C, A B C, ठीक है। तो angle A plus angle B plus angle C equals to कितना होगा, 180 डिग्री। ये क्या होगा, एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है।
नेक्स्ट चलिए देखिए एंगल ए कितना दिया है? 30 डिग्री प्लस एंगल बी कितना दिया है? 30 डिग्री प्लस एंगल सी तो हमको निकालना ही है, angle C equals to 180 degree, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा देखिए 60 degree plus angle C equals to 180 degree, ठीक है। तो माइनस कर देंगे, angle C equals to 180 degree minus 60 degree, तो एंगल सी इक्वल्स टू कितना निकल जाएगा 120 डिग्री, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये मेरे को कितना मिला 120 डिग्री, ठीक है। अब चलिए हम इसको निकालते हैं, ठीक है। ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, Linear पेयर, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं नाउ इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं, x plus 120 degree equals to 180 degree, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, Linear पेयर, ठीक है स्टूडेंट्स। अब चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं, x equals to 180 degree minus 120 degree, तो x इक्वल्स टू कितना आ गया हमारा यहाँ पे 60 डिग्री, यानी x कितना निकल गया 60 डिग्री। अब चलिए इस एंगल y को पता करते हैं कितना होता है। चलिए देखिए y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, देखिए हमको ये वाला एंगल लेना है यानी x प्लस और ये वाला एंगल लेना है यानी E D C, angle E D C, ये कैसे हो गया एक्सटीरियर, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है। यानी एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी क्या होता है, बाहर वाला जो एंगल होता है किसके सम के बराबर होता है, इन दोनों इंटीरियर ऑपोजिट एंगल के सम के बराबर होता है, यानी इन दोनों को प्लस कर देंगे तो ये बाहर वाला एंगल हमको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए प्लस कर देते हैं, y इक्वल्स टू एक्स हमने देखिए कितना निकाला है 60 डिग्री, तो यहाँ पे लिखेंगे 60 डिग्री प्लस ये तो हमको गिवन है कितना है 30 डिग्री, ठीक है। तो y इक्वल्स टू कितना निकल जाएगा 90 डिग्री, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरह मेरा x और y दोनों का वैल्यू निकल गया। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 क्या है। The lengths of two sides of a triangle are 12 centimeter and 15 centimeter. Between what two measure should the length of the third side fall? यानी कि बोल रहा है कोई एक Triangle है जिसका लेंथ आपको दो लेंथ आपको दिया हुआ है, ठीक है। सपोज कीजिए ये दिया है 12 सेंटीमीटर और ये दिया है 15 सेंटीमीटर, ठीक है। तो बोल रहा है थर्ड साइड हम क्या रख दें कि Triangle इनइक्वालिटी से ये सही हो जाए स्टूडेंट्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे मानते हैं एक्स, ठीक है। तो चलिए यहाँ लिखते हैं let the third side be x, ठीक है। हमने मान लिया कि तीसरा साइड कितना है एक्स है। तो हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ा है स्टूडेंट्स, क्या पढ़ा है देखिए, sum of any two sides of a triangle is greater than the third side, ठीक है, यानी कि दो साइड मिलकर के तीसरे वाले से बड़े हो जाते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, देयरफॉर क्या हो जाएगा यहाँ पे, 12 centimetre plus 15 centimetre is greater than x, यानी दो साइड मिलकर के एक्स से क्या हो जाएंगे, बड़े हो जाएंगे। तो इन दोनों को प्लस कर देंगे कितना हो जाएगा, देखिए 27 सेंटीमीटर ग्रेटर देन एक्स, यानी एक्स का वैल्यू क्या होगा, 27 से कम होगा स्टूडेंट्स, यानी कि जो थर्ड साइड होगा वो 27 से कम होगा, ठीक है। चलिए एक और प्रॉपर्टी देखिए, difference of any two sides of a triangle is smaller than the third side, यानी कि अगर दो साइड को हम किसी भी दो साइड को डिफरेंस करें या सब्ट्रैक्ट करें तो क्या होगा, वो तीसरे वाले से क्या हो जाता है, वो छोटा हो जाता है स्टूडेंट्स, ठीक है। प्लस करते हैं तो दोनों साइड मिलके क्या हो जाएंगे, तीसरे वाले से बड़े हो जाएंगे, और माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो तीसरे वाले से छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं हम, therefore 15 centimetre minus 12 centimetre less than x, यानी कितना हो गया यहाँ 3 सेंटीमीटर लेस देन एक्स, यानी कि यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा यहाँ 3 से ज़्यादा होगा, यानी जो थर्ड साइड होगा वो 3 से ज़्यादा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। तो पूछा है कि what to measure should the length of the third side fall, तो यहाँ पे लिखते हैं हम थर्ड साइड फॉल बिटवीन, ठीक है, यानी कि जो तीसरा साइड होगा किसके किसके बीच में होगा, तो क्या होना चाहिए, देखिए 3 से ज़्यादा होना चाहिए और 27 से कम होना चाहिए, तो किसके किसके बीच में होगा, बिटवीन 3 सेंटीमीटर एंड 27 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी 3 से ज़्यादा होना चाहिए और 27 से कम होना चाहिए, आपको 3 और 27 नहीं रखना है स्टूडेंट्स, ठीक है, यानी आप 4 5 6 7 8 11 13 15 कुछ भी आप रख सकते हैं 27 के पहले, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स मैंने वर्कशीट 3 में भी इस तरीके के क्वेश्चन को समझाया है, आप वहां से भी देख करके और अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स मेरा यहाँ पे brain teasers खत्म हुआ। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।